आज हम आपको बताएंगे Maggi बनाने का बहुत ही आसान तरीका। अगर इस तरीके से एक बार Maggi बनाएंगे ना तो यकीन मानिए पेट भर के खाएंगे। तो ऐसा ही बनाने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो यार गैस चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाला है दो चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हरा मटर। और हरा मटर जो है आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पे हम चला के इसको हल्की सी भून लेंगे, इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि दो दो टुकड़ा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। और यहाँ पे हल्की सी फ्राई होने के बाद इसको मैंने निकाल दिया है। फिर इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप जो तेल खाते हैं वो डाल सकते हैं। तो जैसे तेल गर्म हो जाता है इसमें हम डाल देंगे चुटकी भर जीरा। जीरा को हमें ज़्यादा नहीं जलाना है, बस हल्की सी भुनना है इसको। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो दो मीडियम साइज का प्याज था जिसको मैंने बारीक कट किया है। अब इसे हम डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तो गैस को हाई फ्लेम रखेंगे और प्याज को भून लेंगे। तो जैसे प्याज हल्की सी भुना जाता है इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, ताकि प्याज जो है हमारा जल्दी से भुना जाए। तो यहाँ पे देखिए नमक को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। तो यार गैस अगर Maggi में टमाटर नहीं डालेंगे तो Maggi जो है अधूरा रह जाएगा और खाने में मज़ा नहीं आएगा। टमाटर डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट किया है। अब इसको हम चला के हल्की सी भून लेंगे। तो जैसे टमाटर और प्याज जो है गलना शुरू हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे Maggi. तो यार कैसे आप लोग देख ही सकते हैं टमाटर और प्याज जो है गलना शुरू हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे Maggi. तो Maggi मैंने लिया है चार पैकेट, जो छोटा वाला पैकेट आता है ना वही चार पैकेट Maggi आप लोग देख सकते हैं। उसको मैंने फाड़ के निकाल दिया है और इसी में था चार पैकेट ये Maggi का मसाला। तो इसको हम साइड में रखेंगे और ऐसा ही हम डायरेक्ट डाल देते हैं। हमें इसको तोड़ना नहीं है, अगर तोड़ देंगे तो छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाएगा, जैसे लगेगा खिचड़ी है। तो देखिए Maggi डालने के बाद अब यहीं पे मैंने फ्राई किया हुआ है मटर भी डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे साथ में ही पानी डाल देंगे। तो चार पैकेट Maggi और दो गिलास हम इसमें पानी डालेंगे। इससे एकदम परफेक्ट बनेगा, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे अब इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, ताकि कलर जो है इसको पीला आ जाए, मतलब देखने में अच्छा लगे। आप चाहें तो अगर नहीं पीला रखना है तो हल्दी पाउडर ना डालें। और यहाँ पे जो मसाला था ना चार पैकेट, वो सब मसाला हम इसमें डाल देंगे। तो यार गाइस जो मसाला था Maggi का सब मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको चला के अच्छे से मिला देंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। आप लोग देख सकते हैं कि जैसे मैंने पानी डाला कितने अच्छे से अलग अलग होना शुरू हो गया है। अब इसको हम मिला देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता से टेस्ट थोड़ा बढ़ जाता है, खाने में अच्छा लगता है। अब इसको हम कवर करके तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। तीन मिनट होने के बाद इसका ढक्कन हटाया मैंने। आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से Maggi जो हमारा पकना शुरू हो गया है।
अगर आपको ये जो थोड़ा-थोड़ा पानी दिख रहा है इसको आप चाहे तो जला सकते हैं, अगर नहीं जलाएंगे तो भी बहुत ही बेहतरीन लगेगा, क्योंकि अगर जला देंगे ना तो चिपकना शुरू हो जाता है। अगर नहीं जलाएंगे तो ऐसा ही खिला खिला रहेगा और खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। यकीन मानिए आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के खाइए, यकीन मानिए बार बार ऐसा ही बना के खाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अब हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देना है और यहीं पे हमें डाल देना है थोड़ा सा धनिया पत्ता। और धनिया पत्ता डालने के बाद इसको हम क्या करना है, कवर करके एक मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि धनिया पत्ता का टेस्ट जो है घुल मिल जाए। अब इसका ढक्कन हटाया मैंने और ये लीजिए, है ना, लाजवाब Maggi बन के तैयार हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी बनाइए और झटपट में परोस के खाइए। आप लोग देख ही सकते हैं कि दिखने में कितना अच्छा लग रहा है Maggi. और ये दोस्तों Maggi banane ka tarika आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि पास से भी हमारा Maggi जो है कितना टेस्टी बना हुआ है। और भूख लगता है ना तो मन करता है जी भर के खा जाऊँ। तो यार गाइस चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you.